हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एक क्वेश्चन जो क्लास टेन के लिए है। How will organism be benefited if it reproduce through spores. बोल रहा है कि ऑर्गेनिज्म अगर स्पोर्स के थ्रू रिप्रोड्यूस करेगा तो उसका क्या एडवांटेज होगा। तो इसका आंसर क्या लिखेंगे, reproduction through spores give several advantage to an organism. Spores are asexual reproductive bodies. हम लोग पढ़े हैं कि इस स्पोर्स जो होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू जो रिप्रोडक्शन होता है लोअर प्लांट्स में उसमें फॉर्म होता है, और ये जो स्पोर्स का फॉर्मेशन होता है वो अनफेवरेबल कंडीशन में होता है। मीन्स जब टेम्परेचर हाई हो जाए या वाटर का अगर कमी रहेगा तो इस कंडीशन को बोलते हैं अनफेवरेबल कंडीशन। और spores are dormant till favourable condition are available. बोलता है स्पोर्स जो है डॉर्मेंट कंडीशन में रहता है जब तक कि फेवरेबल कंडीशन उसके लिए आता नहीं है। ठीक है, spores are easily spread through water, air और एनिमल्स। स्पोर्ट, स्पोर्स जो होता है लाइट वेट होता है, इस कारण से ये स्प्रेड भी बहुत इजीली हो जाता है वाटर, एयर और एनिमल्स के थ्रू। तो ये जो एडवांटेज है स्पोर फॉर्मेशन के कारण जो रिप्रोडक्शन होता है लोअर ऑर्गेनिज्म में। थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। Thank you.